एक फॉनिंग के स्ट्रगल में फ्रस्टेशन का आलम ये है कि सड़कों पर चलते हुए ये किसी के भी साथ मार पीट तक कर सकते हैं जूम के सोर्सेज ने बताया है कि अरजन बाजवा की सबसे लेटस मार पिटाई का शकार हुआ है मुंबई का एक ट्राइवर शुकरवार की शाम को मुंबई के जुहू इलाके में इस ड्राइवर की कार और अरजन बाजवा की कार में आपस में हो गई एक हलकी सी टककर जिसके बाद अरजन का गुस्सा इस ड्राइवर पर कुछ ऐसा फूटा कि ड्राइवर की लाख मिन्यतों के बाद भी अरजन ने इसके साथ की मार पीट अर्जन की गुंडागर्दी का आलम ये था कि कार में बैठे फैमिली के मेंबर्स ने भी जब अर्जन से इस बारे में बात करनी चाही तो अर्जन ने उनके साथ भी फिल्मी स्टाइल की गुंडागर्दी में बात की अरजन का गुस्सा इतनी सी बात को लेकर साथ में आस्मान पर ऐसा चढ़ा कि वो कुछ भी सुनने को तयार नहीं थे इस बात पर अरजन के लिए शर्म करने वाली बात ये है कि वो हीरो बनने के खुआब जरूर देख रहे हैं लेकिन लोगों के साथ नर्मी से पेशाने की अरजन में बालिवुड के हीरो की तरह एक भी कौलिटी नहीं है टीनेजर्स अगर अरजन को सड़क पर इस तरह गुंडों की तरह लोगों से लड़ता देखेंगे तो वो अरजन से क्या सीखेंगे जूम ने जब अरजन से इस घटना की सचाई बता करने के लिए फोन किया तो खुद को फंस्ता देख वो पूरी घटना से ही मुकर गए आपने किसी एक ड्राइवर को थपड मार दिया तो अगर ऐसा हुआ है तो क्यों हुआ यह किसने कवर रहे आपको? यह किसने कवर रहे आपको? हमारे पास एक खबर मतलब ऐसे मेरे पास ऐसी निउस आई है यह ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ ऐसे कुछ भी नहीं हुआ? नहीं बाद में अपने पब्लिसिस्ट के जरिये इस स्टोरी को दवाने के लिए वैसे ही फोन करवाए अपने के लिए आपको भी नहीं हुआ